Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे army Ordnance corps के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आठ सौ अठारह पोस्ट के लिए जो नोटिफिकेशन जारी हुआ था उसके बारे में हमने इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाले हैं कि नॉर्मलाइजेशन का जो प्रोसेस है, हमारे काफ़ी स्टूडेंट ने जो है क्वेश्चन पूछा था कि सर नॉर्मलाइजेशन जो है इसमें होगा या नहीं होगा, तो उसी के बारे में हमने इस वीडियो को बनाया है। तो इस वीडियो के साथ बने रहिए, हम आपको बताने वाले हैं आपके सभी क्वेश्चन का आंसर इस वीडियो के अंदर। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट नौकरी चैनल पे आपको latest update हमेशा सबसे आगे मिलती है। दोस्तों जब भी कोई नया सरकारी फॉर्म आता है तो उसकी नोटिफिकेशन के सबसे पहले वीडियो जो है हम लेकर आते हैं अपने चैनल पर, ताकि आपको सबसे पहले अपडेट पहुँच सके। साथ ही दोस्तों हम यहाँ पर आपको बताते हैं कट ऑफ, रिजल्ट और कोई भी नया सरकारी फॉर्म। तो दोस्तों latest update के लिए स्मार्ट न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों जैसा आपको पता है कि इसमें आठ सौ अठारह पोस्ट के लिए जो है वैकेंसी जारी की गई थी। अभी सुनने में आया है कि ये पोस्ट में जो है आपको इसमें इंक्रीमेंट कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, आपकी वैकेंसी बढ़ा दी गई है। बट हमें बात क्या करनी है, हमारा जो क्वेश्चन है जो हमारे स्टूडेंट से पूछा कि नॉर्मलाइजेशन सर इसमें जो है होगा या नहीं होगा। तो सबसे पहली बात दोस्तों कि कितने पोस्ट है और कितने शिफ्ट में आपका एग्जाम हुआ है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि सबसे इसमें जो पोस्ट नेम है material assistant, lower division clerk, fireman, cook, steno grade, tradesman mate, vendor, सफाई वाला। तो अगर आप इसमें ध्यान से देखें तो यहाँ पे जो पोस्ट की टोटल संख्या यहाँ ग्यारह एक सौ दस है। तो एक लोअर डिवीजन क्लर्क में ज़्यादा है पोस्ट की संख्या, फिर उसके बाद फायरमैन और उसके बाद अगर बात करें तो ट्रेड्समैन मेट की। तो अगर आप ये तीनों चीज़ों को देखें ध्यान से तो यहाँ पे देख लीजिए पाँच सौ इकसठ पोस्ट टोटल इसमें है। लोअर डिवीजन क्लर्क यानी एलडीसी में एक सौ दस है और फायरमैन की बात करें तो यहाँ पे 61 है। अगर हम इसे ही काउंट कर ले तो देख सकते हैं ईजिली आप फाइव सिक्स हंड्रेड या सेवन हंड्रेड, लगभग सेवन ट्वेंटी के आसपास तो सिर्फ और सिर्फ आपको दोस्तों यहाँ पर ये तीन पोस्ट में ही आ जा रहा है, यानी ये तीन वैकेंसी में ही आपका सेवन हंड्रेड आप सिर्फ मान के चलिए चलिए सेवन हंड्रेड प्लस आपका सिर्फ ये तीन पोस्ट में ही आ जा रहा है, जिसमें आपका आ रहा है एलडीसी, फायरमैन और ट्रेड्समैन मेट। अब बात करें तो बाकी पोस्ट की, तो बाकी पोस्टेज आप देख सकते हैं यहाँ पे वैकेंसी बहुत ही कम है, जैसे ग्यारह है, पाँच है, दो, तीन, छब्बीस, चौदह, एक, चार, दो, एक। तो ये सब ज़्यादा जो पोस्ट है यहाँ पे जो वैकेंसी की संख्या बहुत ही कम है। तो यहाँ पे आप जो नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस समझ रहे हो वो बिल्कुल भी नहीं होने वाला है, क्योंकि ये सब सारे एग्जाम्स जो है वन डे थे, एक ही दिन में कंडक्ट करा लिए गए, साथ ही एक ही शिफ्ट में। तो यानी कि वन डे जो एग्जाम्स होते हैं वहाँ पर आपको जो है नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस नहीं होता। ये प्रोसेस तब होता है जब एक ही पेपर का कम से कम पाँच से छः शिफ्ट में एग्ज़ाम हो, यानी कि पेपर क्वेश्चन पेपर जो सेट होते हैं वो कम से कम पाँच प्लस में हो, तो जाके आपका जो है नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया अपनाई जाती है। तो यहाँ पर जो है इन पोस्टों के लिए बिल्कुल भी जो है नहीं होने वाली है। और साथ ही हम बात करेंगे आपके लोअर डिवीज़न क्लर्क की यानी एलडीसी की, तो यहाँ पर भी दोस्तों आपका नॉर्मलाइजेशन नहीं होने वाला है इसमें, और ना ही आपका फायरमैन में होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो सबका जो इंतजार है कि ट्रेड्समैन मेट, तो ट्रेड्समैन मेट में भी आपका जो है दोस्तों Normalisation Process नहीं होने वाला है। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे एक चीज़ बता दूँ आपको कि आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्प्स में आपका नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस नहीं होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी लोगों का क्वेश्चन था कि सर नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस होना चाहिए, बट दोस्तों अकॉर्डिंग टू जो एल्गोरिथम है जो इसमें यूज़ किया जाता है गवर्नमेंट के जॉब में, तो उस एल्गोरिथम के हिसाब से आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्प्स में नॉर्मलाइजेशन की प्रोसेस नहीं होने वाली है। उम्मीद करता हूँ ये जानकारी और वीडियो पसंद आए होंगे, बट कुछ डाउट्स अगर मन में अभी भी हैं और कुछ पूछना चाहते हैं या आप हमें कुछ बताना चाहते हैं, कोई जानकारी शेयर करना चाहते हैं, तो आप वीडियो के नीचे कमेंट के जरिए आप हमसे बता सकते हैं। साथ ही दोस्तों आप हमारे चैनल के पेज पर जाके आप हमारा मेल आईडी है वहाँ से भी आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेल के थ्रू आपको जो भी पूछना हो वो भी हमसे पूछ सकते हैं। Thank you so much. मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी एक नई अपडेट के साथ।